स्टूडेंट, पिछले लेक्चर में हमने बात की थी कि किस तरीके से लिविंग ऑर्गेनिज्म ओरिजिनेट हुए, मतलब कौन सा लिविंग ऑर्गेनिज्म था जो सबसे पहले ओरिजिनेट हुआ। तो उसमें हमने पढ़ा था कि डीप इनटू द ओशन गर्म पानी के चश्मे थे जिनको हम हाइड्रोथर्मल वेंट्स कहते हैं। यहीं पर कुछ केमिकल रिएक्शंस हुए थे इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स के दरमियान में, जिससे क्या इवोल्व हुए, जिससे प्रोकैरियोटिक सेल इवोल्व हुए। और ये जो प्रोकैरियोटिक सेल था ये कौन सा था, ये थे आर्कियो बैक्टीरिया। फिर पहले पहले आर्कियो बैक्टीरिया जो थे वो एब्जॉर्प्टिव हेटेरोट्रॉफ थे। उसके बाद फूड एब्जॉर्ब करने के लिए उस वक्त की इन्वायरमेंट में इतना फूड नहीं था, तो इन्होंने अपने आप को शिफ्ट किया किस तरफ, इन्होंने अपने आप को शिफ्ट कर लिया, कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ हो गए कुछ, और उसके बाद कुछ फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ हो गए, और उनमें से भी कुछ ऐसे फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ हुए जो अपनी फोटोसिंथेसिस के दौरान क्या रिलीज कर रहे थे, जो अपनी फोटोसिंथेसिस के दौरान ऑक्सीजन रिलीज कर रहे थे। सही है। अब जब फोटोसिंथेसिस के दौरान ऑक्सीजन रिलीज की तो कुछ बैक्टीरिया एरोबिक बैक्टीरिया हो गए जो अपनी रेस्पिरेशन में क्या इस्तेमाल करना शुरू हो गए, ऑक्सीजन जो है वो इस्तेमाल करना शुरू हो गए। ये तो सब बातें हमने पहले डिस्कस कर ली थी। देखें, जब एवोल्यूशन की बात हो रही है तो हमें पता है कि जो पहले तो जमीन पर प्रोकैरियोटिक सेल आया, सबसे सिंपल सेल इस दुनिया में जो है वो प्रोकैरियोटिक सेल ही है। अच्छा, जब प्रोकैरियोटिक सेल से फिर इवोल्व हुआ कौन सा सेल, यूकैरियोटिक सेल। आपको पता है कि प्रोकैरियोटिक सेल और यूकैरियोटिक सेल में जो मेन डिफरेंस है वो यही है कि प्रोकैरियोटिक सेल में मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेलीज नहीं होते, यूकैरियोटिक सेल में मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेलीज होते हैं। ये मेन डिफरेंस है इसमें प्रोकैरियोटिक सेल में और यूकैरियोटिक सेल में। तो प्रोकैरियोटिक सेल में मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेलीज नहीं होते, यूकैरियोटिक सेल में मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेलीज होते हैं। तो कैसे प्रोकैरियोटिक सेल से यूकैरियोटिक सेल जो है वो इवोल्व हो गया, इसके हवाले से डिफरेंट थ्योरीज हैं और यहाँ पर आपकी बुक में जो दी गई हैं, these are two theories. One is membrane invagination theory and other one is endosymbiont symbiont theory. अब देखें इन इन थ्योरी इन थ्योरी के मुताबिक अकॉर्डिंग टू this theory किस तरीके से प्रोकैरियोटिक सेल से यूकैरियोटिक सेल इवोल्व हुआ। अब देखें, कहते हैं कि ये एक प्रो, सबसे पहले membrane invagination theory देखें। इसमें कहा कि ये एक प्रोकैरियोटिक सेल था, एक बड़ा सा अमेबा की तरह क्या था, ये एक प्रोकैरियोटिक सेल था। अब क्या हुआ कि ये जो प्रोकैरियोटिक सेल था, इस प्रोकैरियोटिक सेल में क्या हुआ कि इसकी जो मेम्ब्रेन थी वो अंदर की तरफ ऐसे फोल्ड होना शुरू हो गई। मेम्ब्रेन फोल्ड होने से पहले एक और काम हुआ, वो भी देख लें। सबसे पहले तो क्या हुआ कि ये जो सेल था प्रोकैरियोटिक सेल, इसका जो जेनेटिक मटेरियल था ये, इसकी सबसे पहले कॉपीज बन गई। जेनेटिक मटेरियल की क्या बन गई, ये कॉपीज बन गई। जब जेनेटिक मटेरियल की ये कॉपीज बन गई, मैं कॉपीज को थोड़ा सा इस तरह बना देता हूँ। जेनेटिक मटेरियल ने रेप्लिकेट किया और जेनेटिक मटेरियल की ये कॉपीज बन गई। अब ये जो कॉपीज बनी, तो कॉपीज बनने के बाद क्या हुआ कि इसकी जो मेम्ब्रेन थी, इसकी जो सेल मेम्ब्रेन थी, ये सेल मेम्ब्रेन क्या होना शुरू हो गई, ये सेल मेम्ब्रेन इसकी जो है वो इन्वेजिनेट होना शुरू हो गई, जस्ट लाइक this. इसकी मेम्ब्रेन अंदर की तरफ ऐसे इन्वेजिनेट होना शुरू हो गई। मैं इसको एक दफा फिर आपको ड्रा करके बता देता हूँ, इस तरह से कुछ हुआ था। ये इसकी जेनेटिक मटेरियल की कॉपी बन गई और इसकी जेनेटिक मटेरियल की कॉपी के चारों तरफ इसकी मेम्ब्रेन इस तरह से क्या हो गई, ये फोल्ड होना शुरू हो गई और वो क्या कर गई, ऐसे इन्वेजिनेट कर गई। अब ऐसे ये मेम्ब्रेन क्या हो गई, ये इन्वेजिनेट हो गई। और इस फोल्डिंग और इस मेम्ब्रेन की इन्वेजिनेशन की वजह से क्या हुआ, इसकी इन्वेजिनेशन की वजह से इस तरह से क्या डेवलप हो गया इसके अंदर, इसके अंदर जो है वो मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेलीज जो हैं ये बन गए इस तरह से। इनमें से किसी ने न्यूक्लियस बनाया होगा, किसी ने माइटोकॉन्ड्रिया बनाया होगा, किसी ने क्लोरोप्लास्ट। आपको पता है कि माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भी डीएनए होता है, क्लोरोप्लास्ट के अंदर डीएनए होता है, न्यूक्लियस के अंदर भी डीएनए मौजूद होता है। तो इस तरह से ये membrane invagination हाइपोथेसिस जो है कहता है कि इस तरीके से मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेलीज जो है वो आ गई किसके अंदर, आ, जो है वो प्रोकैरियोटिक सेल में आ गई। और जब प्रोकैरियोटिक सेल में मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेलीज आ गई तो वो प्रोकैरियोटिक सेल नहीं रहा, उस सेल को आप क्या कहोगे, उस सेल को आप कहोगे यूकैरियोटिक सेल। ये कहता है membrane invagination theory. आपको भी पता है कि बैक्टीरिया के सेल के अंदर सेल मेम्ब्रेन इस तरह इन्वेजिनेट होती है, जिसको हम कहते हैं मीजोसोम।
मीजोसोम जो है हम इसको कहते हैं। तो इसी तरीके से कुछ फोल्डिंग हुई होगी जिसकी वजह से ये मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेलीज आ गए। ये एक थ्योरी हो गई। अच्छा, अब दूसरी थ्योरी देखें कि दूसरी थ्योरी जो है वो क्या बताती है। दूसरी, ये जो endosymbiont theory जो है ये कहती है कि एक बड़ा प्रोकैरियोटिक सेल था। ये एक बड़ा क्या हो गया, ये एक प्रोकैरियोटिक सेल था। क्या हुआ, ये उसके सराउंडिंग में छोटे छोटे प्रोकैरियोटिक सेल थे। ये छोटे छोटे क्या हैं, ये प्रोकैरियोटिक सेल हैं। ये छोटे छोटे प्रोकैरियोटिक सेल इसके सराउंडिंग में। अब क्या है कि इस बड़े प्रोकैरियोटिक सेल ने क्या किया, इन छोटे प्रोकैरियोटिक सेल को खा लिया। अब मिसाल के तौर पे ये जो प्रोकैरियोटिक सेल था ये फोटोसिंथेटिक था। ये क्या था, ये फोटोसिंथेटिक था। और ये वाला जो प्रोकैरियोटिक सेल था ये ये एरोबिक बैक्टीरिया था। इसी तरीके से ये जो नजर आ रहा है ये स्पायरोकीट था। अब इन्होंने, इसने क्या किया, इस बड़े प्रोकैरियोटिक सेल ने इन छोटे प्रोकैरियोटिक सेल को खा लिया। ये देखें इसके अंदर की तरफ ये चले गए, इसने इनको ये खाया। इनको खाने के बाद खा तो लिया इनको, लेकिन इनको डाइजेस्ट नहीं कर सका। इनको क्या नहीं कर सका, डाइजेस्ट नहीं कर सका। और ये जो छोटे छोटे प्रोकैरियोटिक सेल थे, प्रोकैरियोटिक सेल थे जो इसके सेल के अंदर चले गए, अंदर जाने के बाद इन सेल्स ने इस, इस बैक्टीरिया ने इन सेल्स के साथ एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप बना दिया। सिम्बायोटिक आपको पता है ना कि लिविंग टुगेदर, लिविंग और लिविंग टुगेदर जो है हम कहते हैं, मतलब दोनों को बेनिफिशियल, बेनिफिशियल रिलेशनशिप जिसमें दो लिविंग ऑर्गेनिज्म एक साथ रहते हैं। क्यों, देखो ये जो फोटोसिंथेटिक सेल था इसने इस बैक्टीरिया को क्या फायदा दिया, इसने इसको ग्लूकोज बना कर दिया, क्योंकि फोटोसिंथेटिक था तो ये क्या बना देता है, ये ग्लूकोज बना लेता था। और ये जो एरोबिक जो सेल था, जो एरोबिक बैक्टीरिया था, उसने इस ग्लूकोज को ब्रेक डाउन कर कर इससे बहुत सारी एटीपी बनाने में क्या करी, हेल्प की। तो दोनों ही इसको फायदा दे रहे थे। तो ऐसा हुआ कि जो फोटोसिंथेटिक सेल था ये क्लोरोप्लास्ट बना दी, बन गया, और जो ये एरोबिक बैक्टीरिया था ये आगे चलकर क्या बन गया, माइटोकॉन्ड्रिया बन गया। और इसी तरीके से ये स्पायरोकीट को जब इसने एब्जॉर्ब किया तो इसको पूरा एब्जॉर्ब नहीं कर पाया, तो ये स्पायरोकीट जो है वो किसमें कन्वर्ट हो गया, ये कहते हैं कि फ्लैजिला में कन्वर्ट हो गया। और इस तरीके से क्या हुआ, यूकैरियोटिक सेल जो है वो क्या हो गया, इवोल्व हो गया। अच्छा, एक और भी चीज थी इसमें, मिसाल के तौर पे कुछ यूकैरियोटिक सेल, कुछ प्रोकैरियोटिक सेल ऐसे थे जिनके अंदर ये फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया गया होगा, और कुछ ऐसे भी होंगे जिनके अंदर ये फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया नहीं गया होगा। यानी एरोबिक बैक्टीरिया तो चला गया, लेकिन फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया नहीं गए। तो जिनमें फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया चले गए, वो कैसे यूकैरियोटिक सेल बन गए? वो ऑटोट्रॉफिक यूकैरियोटिक सेल बन गए। और जिनमें फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया नहीं गए, वो हेटेरोट्रॉफिक क्या बन गए? यूकैरियोटिक सेल बन गए। मतलब उनके पास माइटोकॉन्ड्रिया तो था, लेकिन क्या नहीं था? ये क्लोरोप्लास्ट नहीं था। अच्छा, अब एक और चीज देख लें हम, हमारे पास इस चीज का क्या प्रूफ है या एक्सपेरिमेंटली हम इसको कैसे प्रूफ कर सकते हैं कि ये जो सेल्स के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट होते हैं, ये पहले किसी जमाने में बैक्टीरिया ही थे। तो आपको पता है कि क्लोरोप्लास्ट के अंदर भी डीएनए होता है और माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भी डीएनए होता है। क्लोरोप्ला माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जो डीएनए होता है वो सर्कुलर डीएनए होता है। आपको पता है बैक्टीरिया के अंदर भी डीएनए कैसा होता है? सर्कुलर होता है। क्लोर माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जो राइबोसोम होते हैं वो सेवेंटी एस वाले होते हैं। बैक्टीरिया में भी राइबोसोम जो है वो कौन से होते हैं? सेवेंटी एस वाले होते हैं। ये डबल मेम्ब्रेन बाउंडेड होता है, बैक्टीरिया भी डबल मेम्ब्रेन बाउंडेड होता है, एक सेल वॉल होती है नीचे सेल मेम्ब्रेन। इसी तरीके से क्लोरोप्लास्ट के अंदर भी इसी तरह से क्लोरोप्लास्ट में भी सर्कुलर आरएनए है और सेवेंटी एस क्या होते हैं? राइबोसोम मौजूद होते हैं। बैक्टीरिया में भी ये चीजें मौजूद हैं और डबल मेम्ब्रेन बाउंडेड है। तो अब हम कह सकते हैं कि ये जो क्लोरोप्लास्ट हैं और माइटोकॉन्ड्रिया हैं, इनका कहीं ना कहीं ताल्लुक जो है वो यूकैरियोटिक सेल के अंदर जो प्रो माइटोकॉन्ड्रिया जो है माइटोकॉन्ड्रिया हैं और क्लोरोप्लास्ट हैं, इनका कहीं ना कहीं रिलेशन किससे मिल रहा है? जाकर बैक्टीरिया से मिल रहा है। तो ये एक क्या कहना चाहिए कि एंडोसिम्बायोटिक हाइपोथेसिस को सपोर्ट करने के लिए जो है ये ये जो है वो पॉइंट्स थे। अच्छा, अब इधर देखें, चलें आपकी बुक में देख लेते हैं कि आपकी बुक किस तरीके से इसको एक्सप्लेन कर रही है। तो मैंने आपको सिंपली बता दिया, आपकी बुक में जो हेडिंग है वो है evolution of evolution from prokaryotes to eukaryotes, यानी prokaryotes से eukaryotes किस तरीके से बने। सबसे पहले तो as per fossil record the eukaryotes appear 1.9 to 2.1 billion year ago. देखो जो पहला प्रोकैरियोटिक सेल बना था वो अबाउट 3.5 बिलियन ईयर अगो बना था, और उसके बाद तकरीबन 1.9 टू 2.1 बिलियन ईयर अगो जो है इसके दरमियान में जो है वो प्रोकैरियोटिक सेल से क्या बना है, प्रोकैरियोटिक सेल से जो है यूकैरियोटिक सेल बना है। ये क्या बता रहा है? ये हमें हमारा fossil record बता रहा है, यानी यूकैरियोटिक सेल के जो फॉसिल्स हैं हमें इतने पुराने जो है वो क्या है मिल रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि इस टाइम में जो है ये क्या हुए थे, ये इवोल्व हुए थे।
अच्छा प्रोकैरियोटिक सेल किससे इवोल्व हुए हैं? सॉरी यूकैरियोटिक सेल किससे इवोल्व हुए हैं? प्रोकैरियोटिक सेल से इवोल्व हुए हैं। और यूकैरियोटिक सेल के जो अर्लीस्ट फॉसिल मिल रहे हैं हमें, इतना मिलियन ईयर अगो पहले वाले जो रॉक्स हैं, उनके अंदर ये हमें मिल रहे हैं। तो इस वजह से हम इनको कह रहे हैं कि ये इतने ईयर पहले जो है वो बने थे। डिफरेंट थ्योरीज हैं दो टू इंपॉर्टेंट थ्योरीज जो है वो about the evolution of eukaryote उनमें एक है membrane invagination theory और दूसरी है endosymbiont theory. तो आप देख लेते हैं कि आपकी बुक में membrane invagination theory के बारे में क्या कह रहा है। According to this theory prokaryotic cell membrane folded inward invaginated to enclose copies of genetic material. यानी सबसे पहले क्या हुआ कि प्रोकैरियोटिक सेल ने क्या बना ली, अपने जेनेटिक मटेरियल की कॉपीज बना ली, और उसके बाद क्या हुआ कि प्रोकैरियोटिक सेल की जो सेल मेम्ब्रेन होती है वो इनफोल्ड हो गई, और इनफोल्ड होकर वो इन्वेजिनेट हो गई कि इसके चारों तरफ, इन कॉपीज के चारों तरफ इन्वेजिनेट हो गई, और उसकी इन्वेजिनेशन की वजह से इस तरह से डबल मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेलीज जो हैं वो बन गई। Several double membrane entity within single cell are form. इस तरीके की एंटिटी मतलब ये ऑर्गेनेलीज जो हैं वो सिंगल मेम्ब्रेन सिंगल सेल के अंदर बन गई। These entities could have evolved into eukaryotic nucleus, mitochondria and chloroplast. कहता है इन्हीं एंटिटीज ने, मतलब इन्हीं जो ये जो थिंग्स बन गई थी छोटी छोटी, इन्हीं में से कुछ ने यूकैरियोट का न्यूक्लियस बना लिया, कुछ ने माइटोकॉन्ड्रिया बना लिया और कुछ ने क्लोरोप्लास्ट बना लिया। So it was membrane invagination theory. उसके बाद सेकंड नंबर पर है endosymbiont theory. देखो endosymbiont theory जो है वो प्रपोज बाय लिन मॉर्गुलस। इसको जो प्रपोज किया था वो किस साइंटिस्ट ने किया था? लिन मॉर्गुलस ने इसको प्रपोज किया था। तो इसने कहा द, इस थ्योरी के मुताबिक the first step in evolution of eukaryotic cell is thought to have occur when a large anaerobic amoeboid prokaryotes in, uh, ingested a small aerobic bacteria and stabilized its, its prey as an endosymbiont rather than digesting it. मतलब वही वाली बात कह रहा है कि एक बड़ा जो है वो एनारोबिक प्रोकैरियोटिक सेल था, अमीबा की तरीके का एक प्रोकैरियोटिक सेल था, और उसने क्या किया, प्रे, यहाँ पर प्रे का लफ्ज इस वजह से इस्तेमाल किया है कि वो छोटे-छोटे एरोबिक बैक्टीरिया को खा रहा था, मतलब उनको इंजेस्ट कर रहा था, तो इस वजह से उसने क्या किया, उसने जो है वो छोटे-छोटे एनारोबिक बैक्टीरिया को क्या किया, इंजेस्ट कर लिया। सॉरी एरोबिक बैक्टीरिया को, एनारोबिक बैक्टीरिया को नहीं, एरोबिक बैक्टीरिया को प्रे किया, यानी उनका शिकार किया। लेकिन उस प्रे को जो है वो एंड स्टेबलाइज इट्स प्रे, यानी अपना जो शिकार उसने लिया था उसको इस, उसको खाया नहीं, उसको डाइजेस्ट नहीं किया, उसको अपनी बॉडी के अंदर क्या कर लिया, स्टेबलाइज कर लिया। उसको क्या कर लिया, अपनी बॉडी में स्टेबलाइज कर लिया। कैसे स्टेबलाइज कर लिया? मिसाल के तौर पे जो एरोबिक बैक्टीरिया इसकी बॉडी में गए, वो कन्वर्ट हो गए किसमें? माइटोकॉन्ड्रिया में। और माइटोकॉन्ड्रिया ने इसको क्या बनाकर देना शुरू किया? माइटोकॉन्ड्रिया ने इसको बहुत सा एटीपी बनाकर दिया। इसके अलावा जो फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया इसकी बॉडी में गए, उन्होंने क्या बना लिया? उन्होंने बना लिया क्लोरोप्लास्ट। और क्लोरोप्लास्ट इसको क्या बनाकर देता था? ग्लूकोज। और स्पायरोकीट जो थे, वो जो बाहर की तरफ़ थोड़े से एक्सटेंड हो गए और उन्होंने क्या बना लिया? उन्होंने बना दिया फ्लेजिला। तो इस तरीके से according to this theory prokaryotic cell से यूकैरियोटिक सेल जो है वो क्या हो गया? एवोल्व हो गया। एंडो का मतलब होता है इनसाइड और सिम्बायोंट का मतलब होता है लिविंग टुगेदर। यानी इस तरीके के जो एरोबिक बैक्टीरिया थे या फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया थे, जब वो बड़े प्रोकैरियोटिक बैक्टीरिया के अंदर रहे, वहाँ पर जाकर स्टेबल हो गए और एक सिम्बायोंट रिलेशन बनाया, उसके बाद वही जो एरोबिक बैक्टीरिया थे वो किसमें कन्वर्ट हो गए? कुछ माइटोकॉन्ड्रिया में एरोबिक बैक्टीरिया कन्वर्ट हुए, फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया क्लोरोप्लास्ट में और स्पायरोकेट जो है वो फ्लेजिलम में कन्वर्ट हो गए। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा लेमार्किज्म। देखो लेमार्किज्म नेक्स्ट जो मैं आपको टॉपिक पढ़ाऊँगा उसको थोड़ी सी मैं उसके बारे में आपको बता देता हूँ। देखो हमने पढ़ा है कि टू स्कूल ऑफ़ थॉट्स हैं। क्या है? टू स्कूल ऑफ़ थॉट्स हैं अबाउट एवोल्यूशन। एवोल्यूशन के हवाले से किस तरीके से ज़मीन पर ज़िंदगी आई है उसमें टू स्कूल ऑफ़ थॉट हैं। एक तो है concept of special creation. Concept of special creation कहता है कि everything is created by God in its present form. और दूसरा है कॉन्सेप्ट ऑफ़ एवोल्यूशन, यानी चीजें क्रिएट नहीं की गई हैं, वो एवोल्व हुई हैं। अगर आप एवोल्यूशन की बात करें तो एवोल्यूशन के हवाले से डिफरेंट थ्योरीज हैं और वो जो तीन थ्योरीज जो आपकी बुक में दी हुई हैं उसमें से पहली जो थ्योरी है वो है लेमार्किज्म, जिसको हम थ्योरी ऑफ़ एक्वायर्ड कैरेक्टर भी कहते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं? थ्योरी ऑफ़ एक्वायर्ड कैरेक्टर भी कहते हैं। और ये किसने दी थी? ये लेमार्क ने दी थी। और दूसरी जो थ्योरी हमने यहाँ पर पढ़नी है वो है डार्विनिज्म, जिसको हम थ्योरी ऑफ़ नेचुरल सिलेक्शन भी कहते हैं, जिसको किसने दिया था? जिसको दिया था डार्विन ने। इसके अलावा एक और जो है चीज इसको हमने डिस्कस करना है वो है न्यू डार्विनिज्म। डार्विन की थ्योरी को हम म्यूटेशन थ्योरी से और इसके जेनेटिक्स के साथ जब मिलाकर हम इसको डिस्कस करेंगे तो वो क्या होगी? वो है न्यू डार्विनिज्म। आज की जो आ, मतलब क्या कहते हैं, जो आज की रिसर्च है या जो आज का जो आ, मतलब हमारी पास जो है वो साइंटिफिक प्रूफ है, उनको मिल जब डार्विन की थ्योरी के साथ हम कंबाइन करेंगे तो ये क्या है, ये है न्यू डार्विनिज्म। तो अब हमने क्या करना है, नेक्स्ट लेक्चर में इन तीन, तीनों थ्योरीज को वन बाय वन हमने क्या करना है, इन, इन वैसे थ्योरीज तो मेनली ये दो ही हैं, एक लेमार्किज्म और एक डार्विनिज्म। न्यू डार्विनिज्म जो है समझ लें कि डार्विन थ्योरी का ही एक वर्जन है। तो इसको हम जो है वो नेक्स्ट लेक्चर में फिर डिस्कस करेंगे लेमार्किज्म।